Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज हम बात करने वाले हैं आपका जो यूनिट वन है पेपर टू की, उसके बारे में। तो यहाँ पर हम देखेंगे नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के बारे में। आपकी बहुत टाइम से डिमांड आ रही थी एनसीआरबी के बारे में, तो उसी को पूरा डिटेल में आज हम समझने वाले हैं एनसीआरबी क्या होता है, क्या काम करता है, कब इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, तो ये सारी चीज़ों के बारे में आज हम जानेंगे। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें एनसीआरबी, तो ये एब्रीवेटेड किया जाता है एनसीआरबी, बाकी इसका फुल नेम जो होता है वो होता है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो। इसके अलावा Indian government agency responsible for collecting and analysing crime data as defined by IPC and special and local laws. तो यहाँ पर ये जो आपका नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो है, एक तरह से इंडियन गवर्नमेंट एजेंसी का ही पार्ट है, जो कि रिस्पॉन्सिबल होती है क्राइम के लिए जो डेटा होता है, क्राइम का जो भी डेटा होता है उसको कलेक्ट करना और उसको एनालाइज करना, जो कि डिफाइन किया गया है आईपीसी के द्वारा और जो आपके स्पेशल और लोकल लॉज होते हैं उनके द्वारा। एनसीआरबी का जो हेड क्वार्टर है तो वो आपका न्यू दिल्ली में है और ये आपका एक तरह से पार्ट है ministry of home affairs government of India का। एंड जो अभी के जो करेंटली डायरेक्टर हैं एनसीआरबी के वो हैं आपके रामपाल पवार। ठीक है, तो ये आपके डायरेक्टर हैं जो कि एक आईपीएस ऑफिसर थे। ठीक है, थे क्या मतलब वो हैं भी, और बाकी एनसीआरबी के उनको डायरेक्टर भी अपॉइंट किया गया है। ठीक है, तो ये अभी कुछ बेसिक से पॉइंट्स थे और अभी हम आगे मूव करते हैं। तो यहाँ पर क्या है, जो आपका एनसीआरबी था उसके अगर हम सेटअप की बात करें, उसका जो स्टैब्लिशमेंट हुआ था वो आपका 1986 में किया गया था to function as a repository of information on crime and criminals so as to assist the investigators in linking crime to the perpetrators. तो इसका 1986 में जब स्टैब्लिशमेंट किया गया था तो इसकी एनसीआरबी की सिर्फ इतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो जो भी अगर कोई क्राइम हो रहा है या जो भी क्रिमिनल्स हैं तो उनकी इंफॉर्मेशन को डेटा का कलेक्ट करना, डेटा का कलेक्शन करना और जो इन्वेस्टिगेटर्स होते हैं तो उनको असिस्ट करना क्राइम को परपिट्रेटर से, क्राइम को क्रिमिनल से कनेक्ट करने के लिए, उसको लिंक करने के लिए। ठीक है, इसको सेटअप किया गया था on the recommendation of task force 1985 and national police commission 1977 by merging the directorate of coordination and police computer, inter state criminals data branch of CBI and central fingerprint bureau of CBI. ये सारी कुछ ऑर्गेनाइजेशंस थी जिनके रिकमेंडेशन पर एनसीआरबी का एस्टैब्लिशमेंट किया गया था। ठीक है, तो पहला है यहाँ पर आपका टास्क फोर्स 1985, सेकेंड है आपका नेशनल पुलिस कमीशन 1977 बाय मर्जिंग, मतलब इसमें मर्ज किया गया था directorate of coordination and police computer, जिसको हम शॉर्ट में डीसीपीसी कहते हैं, and inter state criminals data branch CBI and central fingerprint bureau, जिसको शॉर्ट में हम सीएफपीबी कहते हैं। ठीक है, सीएफपीबी जो है एक तरह से आपका सीबीआई का ही पार्ट है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जो आपकी स्टैटिस्टिकल ब्रांच ऑफ ब्यूरो था, statistical branch of bureau of police research and development B P R N D का जो आपका स्टैटिस्टिकल वाला पोर्शन था उसको अब एन सी आर बी में ही मर्ज कर दिया गया है, पर कुछ टाइम के बाद में उसको डी मर्ज कर दिया। मतलब पहले वो एन सी आर बी का पार्ट बनाया गया था, पर अभी कुछ टाइम के बाद में उसको डी मर्ज कर दिया, मतलब उसको सेपरेट कर दिया गया है। ठीक है, तो ये चीज़ हो गया। और अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं जो एन सी आर बी है उसका क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। ऑब्जेक्टिव्स का मतलब वो क्या काम करता है, उसका क्या मोटिव है, ठीक है, किस पर्पज़ से उसको बनाया गया था बेसिकली। तो यहाँ पर एन सी आर बी के अगर हम ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो to function as a clearing house of information on crime and criminals including those operating at national and international levels so as to assist the investigators and others in linking crime to the perpetrators. ये वही वाली चीज़ है जो अभी हमने इससे पहले समझी थी। नेक्स्ट है to store, coordinate and disseminate information और inter state and international criminals form and to respective states, national investigating agencies, courts and prosecutors in India without having to refer to the police station records. तो यहाँ पर वही सारी चीज़ें हैं कि जो भी आपके क्रिमिनल्स वगैरह के फॉर्म्स होते हैं, रिकॉर्ड्स होते हैं रिस्पेक्टिव स्टेट के, हर एक स्टेट का अलग-अलग अपना पूरा डेटा को कलेक्शन करना, उसको स्टोर करना। नेक्स्ट क्या है यहाँ पर, to collect and process crime statistics at national level. तो यहाँ पर एनसीआरबी में नेशनल लेवल पर जितना भी क्राइम का स्टैटिस्टिक्स होता है, जितना भी डेटा होता है, उसको कलेक्ट करना और उसकी प्रोसेसिंग करना। नेक्स्ट है to receive from and supply data to penal and correctional agencies for their task of rehabilitation of criminals, their remand, parole, premature release etcetera. तो यहाँ पर जैसे कि कोई भी आपकी जो एजेंसीज़ होती हैं, करेक्शनल एजेंसीज़, मतलब कि कोर्ट्स हो गए या फिर पुलिस ऑफ, पुलिस डिपार्टमेंट हो गए, तो वहाँ पर अगर कोई केस आया है तो उसको पर्टिकुलर कोई केस को सॉल्व करने के लिए अगर कुछ हेल्प चाहिए है तो उसके लिए सप्लाई डेटा को सप्लाई करना और वहाँ से डेटा को रिसीव करना, ये भी काम आपका एनसीआरबी का ही होता है, ताकि कोई भी अगर कोई केस है तो उसमें जो क्रिमिनल्स हैं उनको क्या, उनको रिमांड, परोल और प्रीमेच्योर रिलीज़, ये सारी चीज़ों के लिए जो आपका प्रीवियस डेटा होता है, जो प्रीवियस रिकॉर्ड होता है, उसकी हेल्प ली जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका to coordinate, guide and assist the functioning of state crime records bureau. तो यहाँ पर जो एनसीआरबी होता है आपका, जो स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो होता है, उसकी फंक्शनिंग को भी असिस्ट करता है, उसको गाइड करता है, उसको कोऑर्डिनेट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि ये स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये कहाँ से आया, तो उससे पहले हम इसका ऑर्गेनाइजेशन समझ लेते हैं। ठीक है, तो जो आपका एनसीआरबी होता है ये एक तरह से आपका नेशनल लेवल पर होता है, जो कि ओवरऑल पूरे नेशन का रिकॉर्ड को देखता है। इसके नीचे की बात करें, इसके बाद में अगर हम स्टेट लेवल पर आ जाएं तो स्टेट लेवल पर होता है एससीआरबी, जिसको हम बोलते हैं स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, और इसके भी अंडर में आता है आपका डीसीआरबी। डीसीआरबी का मतलब होता है डिस्ट्रिक्ट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, ठीक है। तो ये जो आपका डीसीआरबी होता है ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो भी डेटा होता है क्राइम का, क्रिमिनल का, वो सारी चीज़ों को रिकॉर्ड करता है। बाकी जो ये सारी फंक्शनिंग होती है ये सारी फंक्शनिंग्स वो भी करता है, बस यहाँ पर कुछ चीज़ें आपकी चेंज हो जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डेटा को रिकॉर्ड किया जाता है डीसीआरबी में। नेक्स्ट इसके और डीसीआरबी को जो असिस्ट करता है वो आपका स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि एससीआरबी होता है। तो एससीआरबी आपका स्टेट लेवल पर हो गया और यहाँ पर ये आपका डीसीआरबी को असिस्ट करता है। और जो स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो है, अगर इसकी बात करें कि ये किसको असिस्ट, ये किसके द्वारा असिस्ट किया जाता है, तो वो आपका हो जाता है एनसीआरबी, जो कि आपका नेशनल लेवल पर होता है, ठीक है। तो एनसीआरबी आपका नेशनल लेवल पर है, एससीआरबी आपका स्टेट लेवल पर है और डीसीआरबी आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल पर है, ठीक है। सो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो यहीं से निकल के आया है आपका स्टेट क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो, जिसको आपका एनसीआरबी कोऑर्डिनेट करता है, उसको गाइड करता है और उसको असिस्ट करता है, ठीक है। सो यहाँ तक ये हो गया और अभी हम आगे मूव करते हैं और कुछ और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव्स हैं एनसीआरबी के, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या है, to provide training facilities to personnel of crime records bureau. जो आपके क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के जो ऑफिशियल्स होते हैं, जो पर्सनल्स होते हैं, उनको ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराने का काम भी आपका एनसीआरबी का ही होता है। Next, to evaluate, develop and modernise crime record bureau. जो क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो है उसको इवैल्यूएट करना, उसके बेसिस पर उसका डेवलपमेंट और उसको मॉडर्नाइज करना, ये काम भी किया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर executive and develop computer based systems for the central police organizations and also cater to their data processing and training needs for computerization. तो यहाँ पर जो आपकी कंप्यूटर बेस्ड सिस्टम्स होते हैं सेंट्रल पुलिस ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, उनका एग्जीक्यूशन करना और साथ में जो भी डेटा प्रोसेसिंग होती है, कोई भी ट्रेनिंग होती है, उसको भी सारा का सारा कंप्यूटराइजेशन करने का काम आपका एनसीआरबी में ही होता है। Next, to function as the national store house of fingerprint records of convicted persons including the fingerprint records of foreign criminals. NCRB में आपका जितने भी फिंगरप्रिंट्स होते हैं वो सारे के सारे का कलेक्शन किया जाता है। जितने भी कन्विक्टेड पर्सन्स होते हैं, जितने भी क्रिमिनल्स होते हैं या फिर जो सस्पेक्टेड पर्सन्स होते हैं, वो सारे इंडिविजुअल्स का फिंगरप्रिंट्स का रिकॉर्ड आपका एनसीआरबी में रखा जाता है। इसको हम national store house of fingerprint भी कहते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है।
उसके अलावा यहाँ पर जितने फॉरेन क्रिमिनल्स होते हैं, फॉरेनर क्रिमिनल्स होते हैं, उनका भी फिंगरप्रिंट का रिकॉर्ड यहाँ पर कलेक्ट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर to develop trace inter state criminals by fingerprint search. Fingerprint search का यूज़ करते हुए यहाँ पर इंटर स्टेट क्रिमिनल्स को ट्रेस करने का काम भी आपका एनसीआरबी का ही होता है। And to advise central and state government on matters related to fingerprints and footprints and to conduct training courses for fingerprint experts. तो जो एनसीआरबी होता है वो सेंट्रल लेवल और स्टेट लेवल पर जितने भी ऑफिशियल्स होते हैं उनको ट्रेन करने का काम करता है, उनको गाइड करने का काम करता है। साथ में जो फिंगरप्रिंट एंड फुटप्रिंट से रिलेटेड मैटर्स होते हैं उनके बारे में भी वो उनको बताते हैं, उनको गाइड करते हैं, ठीक है, उनको एडवाइस करते हैं। तो ये सारे कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं आपके एनसीआरबी के, और ये ऐसा नहीं है मैंने ऐसे ही कहीं से ले लिए हैं, ये सारे के सारी चीज़ें मैंने एनसीआरबी के वेबसाइट से ली हैं। तो ये सारे जितने भी यहाँ पर ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये सारे के सारे पॉइंट्स आपके एनसीआरबी के वेबसाइट से ही लिए हुए हैं, तो ये सारे ही पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं जो एनसीआरबी है वो किसके थ्रू फंक्शन करता है, ठीक है। तो एनसीआरबी जो है इसके अंडर में आपका सीसीटीएनएस आता है, जिसको हम कहते हैं crime and criminals tracking network and systems. Next है आपका सेंट्रल फिंगरप्रिंट ब्यूरो, इसके बाद में आपका statistical branch, training branch and data centre and technical branch. तो ये सारे कुछ आपकी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिसके थ्रू आपका एनसीआरबी काम करता है, या फिर कहें ये सारे के सारी जो चीज़ें हैं ये आपका एनसीआरबी का ही पार्ट है, ठीक है। तो ये हो गया। और अभी हम ये जितनी ब्रांचेज हैं इनके बारे में डिटेलिंग जान लेते हैं, ठीक है। सो सबसे पहले अगर हम बात करें सीसीटीएनएस की, जिसको फुल फॉर्म होती है crime and criminal tracking network and systems. So इसमें इसका जो काम होता है वो क्या होता है, creating state and centre level database on crime and criminals. वही चीज़ है, क्राइम और क्रिमिनल का जो सेंटर में सेंटर लेवल पर और जो स्टेट लेवल पर डेटाबेस होता है उसको तैयार करना, इनेबल करना easy sharing of real time information intelligence across police stations, district and state. जो भी इंफॉर्मेशन है रियल टाइम बेसिस पर वो सारी की सारी चीज़ों को ऑन the spot जिस टाइम पर रिक्वायरमेंट है उसी टाइम पर आपका ट्रांसफ़र करना एक पुलिस स्टेशन से दूसरे स्टेशन पर, district to district and state to state, ठीक है। ये सारी चीज़ों को गवर्न करना। उसके अलावा इम्प्रूव करना इन्वेस्टिगेशन और क्राइम के प्रिवेंशन को, साथ में इम्प्रूव करना सर्विस डिलीवरी जो कि रिलेटेड होती हैं पब्लिक स्टेक होल्डर्स और सिटीज़न पोर्टल्स के थ्रू। तो ये सारे काम आपके सीसीटीएनएस के द्वारा गवर्न किए जाते हैं। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं और अब हम बात कर लेते हैं क्राइम रिकॉर्ड्स मैचिंग की। तो क्राइम रिकॉर्ड्स मैचिंग का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है कि जो भी डेटा आ रहा है उसको कलेक्ट करना, कोलेट करना एंड डिसेमिनेट करना information on crime, criminals, persons and property for matching purposes. मतलब जितना भी डेटा आ रहा है उसको सबको कलेक्ट करना, साथ में फिर उसको पूरा प्रॉपरली मैनेज करके उसको रखना, स्टोर करना, और जब भी रिक्वायरमेंट होती है तो उस टाइम पर मैचिंग करना।
जो भी क्वेश्चन है उसको आपके डेटाबेस से मैच करके चेक करना कि वही हमारा पुराना वाला क्रिमिनल तो ये है कि नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर कुछ सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करा जाता है, जिसमें पहला आता है आपका वाहन स्वामिनय, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये एक तरह का online motor vehicle coordination system है for coordination of stolen and recovered motor vehicles. जो भी अगर आपके, अ, चोरी हुए हुए या फिर रिकवर करे हुए मोटर व्हीकल्स होते हैं पूरी कंट्री के अराउंड, अक्रॉस द कंट्री, तो उनका पूरा का पूरा एक ऑनलाइन डेटाबेस तैयार करना। उसके अलावा police, R T Os and insurance sectors are main stakeholders होते हैं आपके ये वाला जो सॉफ्टवेयर है और बाकी इसके पार्ट होते हैं। और यहाँ पर जो जनरल पब्लिक होती है उसको भी बेनिफिट होता है इस पर्टिकुलर सिस्टम से, ठीक है। नेक्स्ट है आपका तलाश इंफॉर्मेशन सिस्टम। ये होता है जो सिस्टम है, इ-, इसको यूज़ किया जाता है to maintain and coordinate information on missing, traced and unidentified person and unidentified dead bodies. तो यहाँ पर जो मिसिंग लोग होते हैं जिसकी ट्रेसिंग करनी होती है, अनआइडेंटिफाइड पर्सनस होते हैं या फिर अनआइडेंटिफाइड डेड बॉडीज़ होती हैं, इनका कलेक्शन, इनका कोऑर्डिनेशन करना, इनका डेटा का स्टोर करना, इनकी इन्फॉर्मेशन निकालना, तो ये आपका काम होता है तलाश इंफॉर्मेशन सिस्टम का, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्राइम रिकॉर्ड्स मैचिंग का। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। और अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर आपकी क्राइम रिकॉर्ड्स मैचिंग के कुछ और भी सॉफ्टवेयर्स हैं। तो यहाँ पर है आपका fake Indian currency note system, जिसको शॉर्ट में हम कहते हैं एफ आई सी एन, मतलब fake Indian currency notes system. ये एक तरह का आपका ऑनलाइन सिस्टम होता है for compilation of fake Indian currency data. Police, banks, investigating agencies, other intelligence agencies and ministers are stakeholders of this system. तो यहाँ पर जितने भी तरह के आपकी फेक इंडियन करेंसी होती है तो उसका डेटा का कलेक्शन करना आपका इसका काम होता है। और यहाँ पर जितनी भी पुलिस होती हैं, बैंक होती हैं, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज होती हैं, जितनी भी आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज होती हैं, मिनिस्टर्स होते हैं, वो सारे के सारे आपके इस सिस्टम के स्टेक होल्डर्स होते हैं। नेक्स्ट है आपका फायर आर्म्स कोऑर्डिनेशन सिस्टम। तो यहाँ पर जितना भी आपका होता है system is use for coordination of missing और stolen and recovered fire arms. Missing जितने भी आपके स्ट-, अ, फायर आर्म्स होते हैं, स्टोलन फायर आर्म्स होते हैं, रिकवर्ड फायर आर्म्स होते हैं, तो उसके लिए आपका ये वाले सिस्टम को यूज़ किया जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट आता है आपका कलर पोर्ट्रेट बिल्डिंग सिस्टम। तो ये जो सिस्टम होता है इसका यूज़ किया जाता है to create portraits of suspects based on the description given by the victims and eye witness. तो जितने भी आपके विक्टिम्स होते हैं या फिर जो आई विटनेस होते हैं, तो वो अपने देखने के बेसिस पर या जितना भी उनको याद रहा उस बेसिस पर जितना भी डिस्क्रिप्शन देते हैं क्रिमिनल का या फिर सस्पेक्ट का, तो उसके बेसिस पर उन लोगों का सस-, उन लोगों का एक पोर्ट्रेट तैयार करना, मतलब उनकी एक इमेज तैयार करना जितना भी आपके विक्टिम या फिर आई विटनेस बताते हैं उस बेसिस पर। तो ये सारा काम होता है आपका कलर पोर्ट्रेट बिल्डिंग सिस्टम का, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके हो गए और इससे पहले दो थे, तो ये सारी चीज़ें होती हैं आपकी क्राइम रिकॉर्ड्स मैचिंग की। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी और अभी हम आगे मूव करते हैं।
और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं क्राइम स्टैटिस्टिक्स की। तो इसमें क्या है, NCRB brings out 3 annual reports, जिसमें पहला होता है आपका crime in India, accidental deaths and suicides in India and prison statistics India. तो ये आपकी कुछ रिपोर्ट्स होती हैं जो कि एनुअली एनसीआरबी के थ्रू निकाली जाती हैं और ये जो रिपोर्ट्स होती हैं are principal reference points for police officers, research, media and police policy makers. तो ये जो तीनों की तीनों रिपोर्ट्स आती हैं, crime in India, accidental deaths and suicides in India and prison statistics in India, ये तीन रिपोर्ट्स होती हैं। इसके बेसिस पर जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं, मीडिया वगैरह होती हैं, तो वो इनका रेफरेंस लेते हुए अपना काम करते हैं। Next, besides the bureau is also collecting crime statistics and anti human trafficking statistics on monthly basis. तो यहाँ पर ये जो तीन रिपोर्ट्स हैं ये तो आपकी एनुअल बेसिस पर आती हैं। उसके अलावा यहाँ पर जो क्राइम स्टैटिस्टिक्स होता है वो जो डेटा कलेक्ट करता है उसके बेसिस पर यहाँ पर मंथली बेसिस पर crime statistics and anti human trafficking statistics की भी रिपोर्ट्स रिलीज करी जाती हैं। Apart from this, NCRB has developed application software for crime in India, monthly crime statistics, accidental deaths and suicides in India, prison statistics of India. तो यहाँ पर जो NCRB है उसने ये सारी कुछ एप्लीकेशंस भी बनाई हैं जहाँ पर आपको जो एप्लीकेशन का नाम है उसी के रिगार्डिंग आपको वहाँ पर इंफॉर्मेशन भी मिल जाती है। ठीक, the bureau is also conducting training of trainers on crime in India and accidental death and suicide in India and prison statistics India for officials of State Crime Record Bureau and person prison departments of state और यूनियन टेरिटरीज। तो यहाँ पर जो NCRB होता है वो जितने भी ट्रेनर्स होते हैं उनको ट्रेन करता है क्राइम, जो भी क्राइम होता है इंडिया में, जो भी एक्सीडेंटल डेथ होती हैं, सुसाइडल डेथ्स होती हैं, और यहाँ पर जो प्रिजन का स्टैटिस्टिक्स है इंडिया में वो सारी की चीज़ों के बारे में गाइड करता है एससीआरबी को, ताकि वो भी प्रॉपरली अपने काम को करें। और यहाँ पर जो प्रिजन डिपार्टमेंट्स होते हैं स्टेट और यूनियन टेरिटरीज़ के, तो उनके बारे में भी यहाँ पर पूरा का पूरा किया जाता है। तो क्राइम स्टैटिस्टिक्स में बेसिकली जो आपके ये तीन रिपोर्ट्स हैं ये मेन हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। बाकी ये जो आपके सॉफ्टवेयर्स हैं तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। बाकी मंथली बेसिस पर कौन सी आपकी रिपोर्ट वगैरह रिलीज़ करी जाती है एनसीआरबी के थ्रू, तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको पता होना चाहिए। बाकी ये आपके नेट के एग्जाम में उतना ज़्यादा यहाँ से questions नहीं बनते हैं, बट अगर आप मास्टर्स या बैचलर्स में हैं तो ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया और अभी हम आगे मूव करते हैं। और नेक्स्ट है आपका ये CFPB। CFPB क्या होता है? ये आपका सेंट्रल फिंगरप्रिंट ब्यूरो है जो कि वर्ल्ड का फर्स्ट फिंगरप्रिंट ब्यूरो सेटअप किया गया था कैलकाटा में 1897 में। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके नेट के एग्जाम में बन सकता है, तो उसको बहुत अच्छे से याद करिएगा कि फर्स्ट फिंगरप्रिंट ब्यूरो आपका कैलकाटा में था एंड 1897 में इसको सेटअप किया गया था।
और यहाँ पर जो सेंट्रल फिंगरप्रिंट ब्यूरो है वो शिमला में जब स्टैब्लिश किया गया था वो 1905 में स्टैब्लिश किया गया था और इसको 1922 में क्लोज़ कर दिया गया था। और इसकी वजह से मतलब ये, अ, क्लोज़ किया गया था due to result of retrenchment proposals of the Lynch के कमेटी, ठीक है। तो ये चीज़ थी आपकी, इस कमेटी की वजह से इसको क्लोज़ करना पड़ गया था। और यहाँ पर जो प्रेजेंट सेंट्रल फिंगरप्रिंट ब्यूरो है वो 1955 में अपने मतलब जो डे-, इंडिया की बात करें तो इंडिया में जब बा-, बात हुई थी तो सेंट्रल फिंगरप्रिंट ब्यूरो की फर्स्ट एग्जिस्टेंस जो है आपकी 1955 में देखी गई थी under the administrative control of intelligence bureau at Delhi, ठीक है। इसके अलावा इसके बाद में इसको रिलोकेट कर दिया गया था कैलकाटा 1956 में, और जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है सीएफपीबी का वो आपका सीबीआई को दे दिया गया था 1973 में। और तब से जुलाई 1986 से अब तक this has been under the administrative control of NCRB, ठीक है। तो 1973 में ये आपका, अ, सीबीआई के पास था और 1986 तक ये आपका नाइन, अ, सीबीआई के पास ही रहा था और उसके बाद में ये आपका एनसीआरबी को ट्रांसफ़र कर दिया गया था, इसका, अ, जो होल्डिंग थी इसको मतलब, अ, जो असिस्ट करना था, ठीक है, तो वो आपका एनसीआरबी को ट्रांसफ़र कर दिया गया था। तो ये इस तरह से आपका पूरा सेंट्रल फिंगरप्रिंट ब्यूरो का था। बाकी यहाँ पर मैंने बहुत ही बेसिक बेसिक चीज़ें ली हैं, उसके अलावा इसकी डिटेलिंग के बारे में हम इसके लिए सेपरेट वीडियो में बात करेंगे, पूरा इसको अच्छे से समझेंगे, इसकी क्या प्रोसेसिंग होती है, क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्या इसकी वर्किंग है, तो वो पूरा इसको डिटेल में हम बाद में सेपरेट वीडियो में समझेंगे, ठीक है। तो ये हो गया और अभी हम आगे मूव करते हैं और ये आ गया हमारा लास्ट पॉइंट। इसमें क्या है, ट्रेनिंग ब्रांच, जो आपके एनसीआरबी का लास्ट काम होता है वो आपका ट्रेनिंग ब्रांच के थ्रू ये, अ, फंक्शन करता है। तो यहाँ पर क्या होता है, each year training branch conducts on an average 20 to 25 training programs for Indian police officers of the duration of 1 week on the subjects like CCTNS, advanced fingerprint science, network and e-security etcetera. तो यहाँ पर जो आपके ऑफिशियल्स होते हैं एनसीआरबी के, वो 20 से 25 ट्रेनिंग प्रोग्राम्स लगते हैं इंडियन पुलिस ऑफिसर्स के लिए, जिसकी ड्यूरेशन 1 वीक तक रह सकती है। और यहाँ पर ये अलग-अलग सब्जेक्ट रहते हैं, जैसे सीसीटीएनएस है, एडवांस्ड फिंगरप्रिंट साइंस है, नेटवर्क एंड सिक्योरिटी है, ये सारी चीज़ों के बारे में। इसके अलावा NCRB also conduct the courses of training of trainers for development of training resources persons in subjects like basic crime analysis, Windows 2000 and SQL Server. तो बेसिकली ट्रेनिंग ब्रांच में वो सारे कोर्सेज, वो सारे प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज करे जाते हैं जो काम ऑफिशियल्स को करना होता है, तो उनके बारे में पूरा डिटेलिंग में उनको अच्छे से समझाना ताकि वो अपने काम को पूरा प्रॉपर बहुत अच्छे से कर सके। जैसे कि आपके फिंगरप्रिंट्स का रिकॉर्डिंग है, उन पे जितना भी काम होता है, बाकी वर्ड जो होता है, वर्ड 2000, एसक्यूएल सर्वर, तो ये सारे कुछ आपके आपके काम होते हैं ऑफिशियल्स के, तो उनके बारे में यहाँ पर ट्रेन किया जाता है, क्राइम एनालिसिस वगैरह के बारे में बताया जाता है। और यहाँ पर इसके अलावा कुछ और भी प्रोग्राम्स होते हैं, जैसे कि आपका cyber crime and network security है, एडवांस्ड फिंगरप्रिंट साइंस है, IT in law enforcement, advanced course on IT in law enforcement and advanced fingerprint science on IT are conducted for these officers. ठीक है, तो ये सारे कुछ प्रोग्राम्स हैं और इसके अलावा और बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं। तो ये सारा आपके नेट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इस वजह से मैंने ज़्यादा चीज़ें इसमें इंक्लूड नहीं करी हैं। जो कुछ मुझे इंपॉर्टेंट लगा था बस वही सारा मैंने यहाँ पर डाला हुआ है। सो आई होप यहाँ तक आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी एंड यहाँ पर आपका एनसीआरबी वाला जो टॉपिक था वो भी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। आई होप सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। यहाँ पर ये हमारा Facebook page and TELEGRAM CHANNEL की लिंक है, यहाँ पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे BLOGGER को ज़रूर से आपको एक बार विजिट करके देखिएगा, वहाँ पर आपको काफ़ी सारा कंटेंट अवेलेबल है, बहुत सारी क्यूजेज हैं, MCQ's हैं, तो वहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस को कर सकते हैं। ठीक है, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देंगे ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.